स्कॉलर्स, आज मैं अपने इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आपको मृद पेय यानी cold drink या सॉफ्ट ड्रिंक, इनमें जो रसायन मिले होते हैं, यानी कहा जाए कि ये cold drink और सॉफ्ट ड्रिंक एक केमिकल्स का कॉकटेल ही है, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। हम एक्चुअल में क्या गिटक रहे हैं, what we are gulping, we are simply gulping carbon dioxide, phosphoric acid, caffeine, fructose और एस्पार्टेम जो सिंथेटिक शुगर है, और minute quantity of organic diol that is ethylene glycol. यानी कि जो cold drink होता है, जो सॉफ्ट ड्रिंक होता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड को प्रेशर की हेल्प से एक वेसल में यानी कि बोतल में भर दी जाती है, और जैसे ही हम बोतल का ढक्कन यानी कि लिड खोलते हैं तो प्रेशर के साथ ही ये बाहर आती है। यानी कि ये तो हमें पता ही है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये स्पेरिंगली सॉल्यूबल इन वाटर में, यानी कि पानी में अल्प विलेय है, लेकिन प्रेशर के द्वारा इसको जल में घोल दिया जाता है, यानी कि जल में टिकी रहती है, और जैसे ही प्रेशर को रिलीज़ किया जाता है तो उसके साथ में ये फिज के रूप में, फिज के रूप में बाहर आती है। यानी कि हम सिंपली कार्बन डाइऑक्साइड, और ये भी बता दूं कि जो cold drinks का टेस्ट होता है that is also because of carbon dioxide. यानी कि अगर हम पेय पदार्थ को यानी कि इस cold drink को कुछ समय के लिए रखते हैं, रख देते हैं, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड एस्केप हो जाती है, निकल जाती है, और वो cold drink हमारा फ्लैट हो जाता है, यानी कि उसमें कोई टेस्ट नहीं रहता। तो सिंपली मैं आपको बता रहा हूँ कि इस cold drink में जो स्वाद आप ले रहे हैं वो जो फिज है उसके अंदर उसकी वजह से ले रहे हैं, अदरवाइज में कोई स्वाद नहीं होता, कोई कैलोरी का मतलब तो है ही नहीं इसमें। हम बात करते हैं इसमें, और हाँ, हेनरी का आपने नियम पढ़ा है, वो यहाँ पर लागू होता है ठीक से कि प्रेशर से हम किसी भी अल्प विलयशील गैस को जल में या किसी अन्य द्रव में घोल सकते हैं। टाइम बीइंग हम बात करते हैं यहाँ पर जो इसमें शुगर होती है वो एक्चुअल में सुक्रोज शुगर नहीं होती, यानी कि डाइसैकेराइड शुगर जो अधिक शर्करा है वो नहीं होती। इसमें fructose syrup, corn fructose syrup या एस्पार्टेम शुगर होती है जो लो टेम्परेचर पर नहीं जमती। यही वजह है कि इसमें फ्रक्टोज सिरप मिलाया जाता है या एस्पार्टेम शुगर मिलाई जाती है। फ्रक्टोज ये अपने जो इसमें मॉलिक्यूल, जो इसमें एटम्स का अरेंजमेंट है, क्रियात्मक समूहों जो कार्बन से लगे हुए हैं उनका अरेंजमेंट है, वो बड़ा यूनिक होता है, और उसी यूनिकनेस के कारण ये सुक्रोज से काफ़ी मीठा होता है, राइट। तो जो बच्चों में ये देखा गया है कि जो ओबेसिटी, जो मोटापन आता है वो इस फ्रुक्टोज के कारण ही आता है।
एस्पार्टेम ये एक सिंथेटिक शुगर है, ये भी कुछ कोल्ड ड्रिंक्स में मिलाई जाती है, जो क्लियर कट, जो एक सीधे तौर पर न्यूरोटॉक्सिन है, यानी कि मंद बुद्धि का कारण बनता है अगर कंटिन्यूअस इसका सेवन किया जाता है, या एंडोक्राइन डिसरप्टर जो हमारी अंतर्स्राव ग्रंथियां हैं उन पर प्रभाव डालता है। बात करते हैं हम इसमें फास्फोरिक एसिड की। कोई भी cold drink लिया जाए उसमें फॉस्फोरिक एसिड की मात्रा रहती है, मिलाई जाती है। और फॉस्फोरिक एसिड हम जानते हैं अगर हम इसको फर्श पे डालें cold drink को, तो कोई भी फर्श है, कोई भी स्लेट है, वो सब कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। और जब हम फॉस्फोरिक एसिड मिला ये सॉफ्ट ड्रिंक उस पर डालते हैं तो ये फॉस्फोरिक एसिड कैल्शियम कार्बोनेट के साथ मिलकर कैल्शियम फॉस्फेट बनाता है, जो धब्बे के रूप में नज़र आता है और साफ नहीं होता। तो ये क्या हमारी इंटेस्टाइन के साथ करता होगा, ये भी देखने योग्य है। और ये फॉस्फोरिक एसिड हमारी बोन लॉस में भी अपना योगदान देता है, यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस का भी एक कारण बनता है। और हमारी जो इंटेस्टाइनल कैनाल है, जो हमारी अंतड़ियाँ हैं, आते हैं, उन पर भी ये अपना प्रभाव डालता है। हमारी जो बोन्स का कैल्शियम, फॉस्फोरस और विटामिन डी, जिसकी बैलेंस की वजह से हमारे बोन का स्ट्रक्चर कायम रहता है, ये फॉस्फोरिक एसिड उस पर भी अपना प्रभाव डालता है और हड्डियों को, यानी कि जो हमारी बोन्स हैं, उनको कमज़ोर करता है। Guess what is the pH of soft drink? ये देख लिया गया अच्छे तौर से कि जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं इनकी पीएच नियर अबाउट 3.4 होती है। तो देखें कि जब हम इसको पीते हैं, सिप तो नहीं करते, हम इसको गिटकते हैं, गल्प करते हैं, तो सीधे तौर पर हमारे जो स्टोमक है उसकी पीएच पहले से ही 4.6 के आसपास है और ये 3.4 पीएच का पेय पदार्थ हम उसमें डालते हैं तो हमारी आंतों में क्या होता होगा। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर टूथ सबसे पहले जब पेय पदार्थ हमारे मुंह में जाता है, मुंह में लेते हैं, कुछ देर के लिए उसको रखते हैं तो एक वाइट फीलिंग होती है, that is only because of phosphoric acid. क्या होता है कि हमारे जो टूथ हैं, इनेमल, ये कैल्शियम के यौगिक का बना होता है और जब फॉस्फोरिक एसिड उससे अटैक करती है तो निश्चित रूप से वहाँ पर वो कोरोड होते हैं, यानी कि छिद्रित हो जाते हैं, कैविटीज होने के चांसेस बन जाते हैं। और हम इसको ये भी मान सकते हैं कि जो कैविटीज होती हैं वो केवल जैसे फ्लोराइड युक्त जल होता है, फ्लोराइड के कारण दांतों में कैविटीज हो जाती हैं, इनेमल ख़राब हो जाता है, उसके ऊपर लाइनिंग्स पड़ जाती है। इसका एक कारण सॉफ्ट ड्रिंक भी है कि सॉफ्ट ड्रिंक में जो प्रेजेंट होती है फॉस्फोरिक एसिड, उसके द्वारा हमारे दांत खराब होने लगते हैं, कैविटीज हो जाती हैं। और यही का देखा गया है कि छोटे 10 साल तक के बच्चे के दांतों में कैविटीज़ का बढ़ना ये सॉफ्ट ड्रिंक ही है। सॉफ्ट ड्रिंक के जो वो पीते हैं उसके द्वारा उसमें कैविटीज़ डेवलप हो जाती हैं। देखा गया है जो काले वाले cold drinks हैं, कोलाज जो हैं, पेप्सीज हैं, ये ज़्यादा एसिडिक होते हैं, अम्लीय होते हैं। और एक एक्सपेरिमेंट जो कंडक्ट किया गया उसमें 15 ग्लास हाई पीएच यानी कि एल्कलाइन वाटर को लिया गया और उसको कोला से हमने न्यूट्रलाइज किया, यानी कि पंद्रह ग्लास एल्कलाइन वाटर को हमने एक कोला के ग्लास से न्यूट्रलाइज किया। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा एसिडिक है और दांतों और बोन्स पर कितना प्रभाव डालता है। अब हम बात करते हैं कि cold drink में कुछ कलर्स डाले जाते हैं, जिनको हम और कलर्स के साथ में प्रिजर्वेटिव्स डाले जाते हैं, जो परिरक्षक कहते हैं जिनको हिंदी में हम, जैसे citric acid, malic acid, tartaric acid, साथ में सोडियम बेंजोएट भी डाला जाता है हाई टेम्परेचर पर। राजस्थान टेम्परेचर जो हमारा प्रदेश है, इसमें ताप बहुत ज़्यादा हो जाता है, गर्मी में टेम्परेचर काफ़ी हाई हो जाता है और जो कोल्ड ड्रिंक्स वेंडर्स हैं, सेलर्स हैं, वो कोल्ड ड्रिंक्स को अपनी दुकानों से बाहर रखते हैं और उस टेम्परेचर पर कुछ सैंपल्स में बेंजोइक एसिड के ट्रेसेज मिले हैं। क्लियर कट पर कह सकते हैं हम कि बेंजोइक एसिड का बनना सिट्रिक एसिड और सोडियम बेंजोएट या टार्टरिक एसिड या मैलिक एसिड, इनके आपसी तालमेल से, मेलजोल से बेंजोइक एसिड उत्पन्न होती है, जिसके ट्रेसेस cold drinks में पाए गए हैं और ये सीधे तौर पर हमारे फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को जन्म देता है। हम बात करते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं टूथ का, जो कैल्शियम के कंपाउंड का बना होता है। एक टूथ को हम धागे से बांधकर अगर हम cold drink में लटकाते हैं छः घंटे के लिए, सिक्स आवर्स के लिए, तो हम देखते हैं कि इसकी जो इनेमल की परत है वो गलना शुरू हो जाती है। It means ये डायरेक्टली हमारे दांतों पर cold drink प्रभाव डालता है। एक रिपोर्ट जो कि यूएसए में छपी, उसमें मेरे एक पेपर, रिसर्च पेपर का जिक्र किया गया और उस जिक्र में सीधे तौर पर बताया गया कि जो एवरेज पीएच है सॉफ्ट ड्रिंक की वो 3.4 है तथा कोक एंड पेप्सी ये सबसे ज़्यादा एसिडिक होते हैं। हम बात करते हैं cold drink की, एक एग्जांपल लेते हैं। एक कांच की शीशी में, कांच की बोतल में हम पानी लेते हैं और एक कांच की बोतल में cold drink लेते हैं, यानी कि कोका कोला या कोक पेप्सी कोई भी एक उसमें भरते हैं और उसको हम जीरो डिग्री सेल्सियस पर रेफ्रिजरेटर में मेंटेन करके रख देते हैं। तो क्या देखते हैं कि जैसे ही टेम्परेचर जीरो अप्रोच होता है तो पानी जमना शुरू हो जाता है, पानी स्टार्ट्स फ्रीजिंग, यानी कि वो बर्फ़ में परिवर्तित होना शुरू हो जाता है। जबकि जो कोक या अन्य कोई हमने जो ये ब्राउन कलर की पेय पदार्थ लिए हुआ है वो नहीं फ्रीज होता, वो नहीं जमता, वो माइनस थ्री फोर फाइव पर जाके जमता है। इसका मतलब क्या है कि ये क्यों जम रहा है माइनस में जाके, या चिल्ड हो जाता है। वो चिल्ड होने की वजह यही है कि वो जो केमिकल उसमें मिलाया गया है इथिलीन ग्लाइकोल, इथिलीन ग्लाइकोल नाम का केमिकल उसके फ्रीजिंग पॉइंट को डिप्रेस कर दे कर देता है। और ये हम राउल का नियम पढ़ते भी हैं, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट।
राइट। तो इस प्रकार से कहा जा सकता है कि ये जो cold drink है ये एक केमिकल्स का कॉकटेल है और इसका सेवन कितने हद तक लाभकारी है इसके बारे में स्वयं विचार करना होगा, ध्यान देना होगा। ये सिर्फ एक शुगरी ड्रिंक है और शुगर जो नॉर्मल केन शुगर होती है, यानी कि शर्करा जो हमारी चुकंदर से या आपके गन्ने से केन केन से बनती है, उससे टेन टाइम्स ज़्यादा मीठी होती है और मिठास कितना हमारे शरीर पर प्रभाव डालता है वो इसमें देखा जा सकता है। तो आज के इस अपने छोटे से वीडियो लेक्चर में मैंने आपको केमिकल्स जो कि cold drink में प्रेजेंट होते हैं उनके बारे में जिक्र किया। Thank you so much, thank you.